Hello and welcome dear students. एक क्विक ओवरव्यू आपके लिए प्रैक्टिकल एग्ज़ाम के related. So practical exam appear होने से पहले आप लोगों के लिए कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं, ठीक है? uh, कि सबसे पहले आप लोगों को गूगल फॉर्म की लिंक प्रोवाइड की जाएंगी, ठीक है? गूगल फॉर्म के लिंक के थ्रू आप लोगों को आपकी जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, ठीक है, जैसे कि आप लोगों का ईमेल एड्रेस हो गया, ठीक है, नेम हो गया, आपको आपका फुल नेम इंटर्ट करना है, रोल नंबर है, ठीक है। रोल नंबर में आप लोगों ने एक चीज़ ध्यान रखनी है कि यहाँ पे क्लियरली इंस्ट्रक्शन बताया गया है कि आप लोगों को एस ट्वेंटी वन नहीं लिखना है। तो फिर भी बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं कि एस ट्वेंटी वन अपने रोल नंबर के पहले लिखता है। आप लोग को जस्ट आपका रोल नंबर लिखना है, जैसे ट्वेंटी फाइव और उसके सामने जो कोई भी नंबर होगा वो एस ट्वेंटी वन आप लोगों को लिखना नहीं है, ये ध्यान में रखना है आप लोगों ने, ठीक है। उसके बाद में रजिस्ट्रेशन नंबर जो आप लोगों की आप हॉल टिकट पे आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। आप लोगों का मोबाइल नंबर प्रॉपरली इंसर्ट करना है, सब्जेक्ट सिलेक्ट करना है, ठीक है। और उसके बाद में आप लोगों को यहाँ पे perform the practical on blank page and upload the hall ticket plus practical in a single merge file. तो आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को यहाँ पे सब्जेक्ट के नीचे आप लोगों को एक इमेज फाइल मिल जाएंगी जिसमें आप लोगों को आपके रोल नंबर के हिसाब से आप लोगों को कौन सा प्रैक्टिकल जो है वो परफॉर्म करना है वो बता दिया जाएगा। सो, आप लोगों ने आपका रोल नंबर चेक करना है कि आप लोगों का जो रोल नंबर है वो कौन से रेंज में है, और वो रेंज के हिसाब से जैसे कि कुछ पर्टिकुलर दस रोल नंबर को एक प्रैक्टिकल असाइन किया गया है और कोई दूसरे नंबर्स रहेंगे उनके लिए कुछ और प्रैक्टिकल असाइन किया गया है। तो आप लोगों को आपका रोल नंबर चेक करना है कि कौन से रेंज में आप लोगों का रोल नंबर है और उसके सामने कौन सा प्रैक्टिकल परफॉर्म करने के लिए बोला गया है, तो वो प्रैक्टिकल आप लोगों को परफॉर्म करना है। प्रैक्टिकल परफॉर्म करते वक्त आप लोगों ने ध्यान में रखना है कि आप लोगों को एक प्रैक्टिकल और एक थ्योरी ऐसे दो सेक्शन दिए गए हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोगों ने क्या करना है, आप लोगों ने प्रोग्राम यानी कि प्रैक्टिकल जो आप लोगों को दिया गया है वो प्रैक्टिकल पहले परफॉर्म करना है। और प्रैक्टिकल परफॉर्म करते टाइम आप लोगों को ने ध्यान में रखना है कि आप लोगों ने जो कोई भी इंफॉर्मेशन यहाँ पे ऊपर भरी है, ठीक है, जैसे आप लोगों का नाम हो गया, रोल नंबर हो गया है, मोबाइल नंबर हो गया है, रजिस्ट्रेशन नंबर हो गया है, सब्जेक्ट है, आज की डेट है, ये सब इन्फॉर्मेशन आप लोगों ने आपके प्रैक्टिकल लिखते टाइम उसके ऊपर आप लोगों को लिखनी है। मीन्स प्रैक्टिकल स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को क्या लिखना पड़ेगा, आप लोगों का आपका नाम, आप लोगों का रोल नंबर, आप लोगों का रजिस्ट्रेशन नंबर, आप लोगों का डेट, आप लोगों का सब्जेक्ट, ठीक है, ये सब चीज़ें आप लोगों को यहाँ पे फिलअप करनी पड़ेंगी, ठीक है। तो ये सब इन्फॉर्मेशन फिलअप करने के बाद जैसे कि आप लोगों ने आपका नाम, आप लोगों का रोल नंबर, आप लोगों का registration number, mobile number, subject और आज की डेट, ये सब लिखने के बाद उसके बाद में आप लोगों ने आपका प्रैक्टिकल स्टार्ट करना है, ठीक है। तो प्रैक्टिकल में दो सेक्शन दिए गए हैं, एक प्रैक्टिकल और एक थ्योरी। तो प्रैक्टिकल सबसे पहले आप लोगों को परफॉर्म करना है और प्रैक्टिकल के बाद में आप लोगों को जो थ्योरी दी गई है वो थ्योरी आप लोगों को परफॉर्म करनी है। मैं टू से थ्री पेजेस आप लोगों को मैक्सिमम लगेंगे, दो दो पेजेस लगेंगे आप लोगों को प्रैक्टिकल के लिए और दो पेजेस लगेंगे आप लोगों को आपकी थ्योरी थ्योरी रिलेटेड इंफॉर्मेशन लिखने के लिए। तो ऐसे जो जितने भी पेजेस टू थ्री पेजेस आप लोग लोगों ने जिस पे प्रैक्टिकल और थ्योरी रिलेटेड इंफॉर्मेशन लिखी हुई है उसको आप लोगों को आ, इमेज से पीडीएफ में कन्वर्ट करना है। और पीडीएफ में आप लोगों को सबसे पहले आप लोगों का हॉल टिकट, ठीक है, आ, उसके बाद में आ, आप लोगों ने जो है उसके बाद में आप लोगों ने जो प्रैक्टिकल कंडक्ट परफॉर्म किया है, ठीक है, तो वो प्रैक्टिकल रिलेटेड जो कोई भी इंफॉर्मेशन है। और एक और चीज़, आप लोग जब प्रैक्टिकल लिखेंगे तो उसमें पेज नंबर भी आप लोगों को याद से लिखना है ऊपर, जहाँ पे आप लोगों ने आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन लिखी थी उसके साइड में कॉर्नर पे भी आप लोगों ने अगर लिखा तो भी चलेगा, पेज नंबर याद से लिखना है, ठीक है। सो पेज नंबर के हिसाब से आप लोगों ने वो पेजेस को अरेंज करना है, उसके इमेज लेके उसको पीडीएफ में कन्वर्ट करना है और आप लोगों को वो जो पीडीएफ है वो उसको मर्ज करना है। किसके साथ में मर्ज करना है आपको? आपके हॉल टिकट के साथ में। सो हॉल टिकट प्लस आप लोगों ने परफॉर्म किया हुआ प्रैक्टिकल, इन सबको एक सिंगल पीडीएफ फाइल में मर्ज करना है और वो पर्टिकुलर जो कोई भी पीडीएफ आप लोगों की बनेगी वो पीडीएफ फाइल आप लोगों ने आ, लिखने के बाद में आप लोगों ने अपलोड करनी है, ठीक है। तो अभी आ, थोड़ी देर बाद आप लोगों को गूगल फॉर्म की लिंक आ जाएंगी, ठीक है। लिंक आने के बाद आ, दो घंटे के बाद वो लिंक अपने आप जो है वो क्लोज़ हो जाएंगी। तो अगर साढ़े दस बजे लिंक आती है, ठीक है, तो आप लोगों की लिंक जो है वो साढ़े बारह बजे तक वो जो है वो लिंक शुरू रहेंगी। उसके बाद में साढ़े बारह बजे के बाद में आप लोग उसमें कुछ भी अपलोड नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो याद रखना आप लोगों ने सवा बारह तक ही आप लोगों ने आपकी जो सभी चीज़ें हैं वो परफॉर्म कर लेनी है और सवा बारह हार्डली एट सवा बारह तक बारह बजकर बीस मिनट तक ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों ने आपकी जो सब डॉक्यूमेंटेशन है वो सब आप लोगों ने अपलोड कर देना है और सबमिट कर देना है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आप लोगों ने परफॉर्म करनी है, ठीक है। और उसके बाद में आप लोगों ने जो कोई भी प्रैक्टिकल परफॉर्म किया है वो अपलोड होने के बाद में आप लोगों को मैसेज आ जाएगा कि your practical is submitted successfully, ठीक है। तो इस तरह से आप लोगों का प्रैक्टिकल जो है वो अपलोड हो जाएगा। उसके बाद में आप लोगों को बारह सवा बारह के बीच में वाइवा की लिंक आ जाएंगी। जो कोई भी एक्सटर्नल रहेगा वो वाइवा के लिंक के थ्रू आप लोगों का जो वाइवा है वो कंडक्ट करने वाला है, ठीक है। तो वाइवा के टाइम पे रोल नंबर के हिसाब से, तो सबसे पहले जब वाइवा स्टार्ट होगा तो पहले दस रोल नंबर उसमें जो है वो गूगल वाइवा के थ्रू आप लोगों ने कनेक्ट होना है। तो रोल नंबर के हिसाब से जैसे जैसे मैं आप लोगों को इंस्ट्रक्शंस दूंगा, जैसे इंस्ट्रक्शंस आप लोगों को आ जाएंगी उसके हिसाब से आप लोगों ने वाइवा के लिए ज्वाइन होना है, ठीक है। तो एक्सटर्नल सर जब तक वाइवा लेते रहेंगे आप लोगों ने वेटिंग में रहना है। अगर आप लोग ज्वाइन होते हो, आपका रोल नंबर अभी बाद में है, तो आप लोगों ने वेटिंग में रहना है। तो जैसे ही प्रीवियस स्टूडेंट्स का वाइवा कंप्लीट हो जाएगा तो आप लोगों को वो अपने वाइवा के लिए ज्वाइन कर लेंगे सर, ठीक है। तो ऐसे इस सीक्वेंस के हिसाब से आप लोगों को जो है वो प्रैक्टिकल परफॉर्म करना है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें ध्यान में रखनी है। विद इन the time आप लोगों को जो है वो प्रैक्टिकल सबमिट करना है और वाइवा के टाइम जिस दिन जिस टाइम पे मैं आप लोगों को वाइवा के लिए बोलूँगा उस टाइम पे आप लोगों ने प्रॉपरली वाइवा के लिए जो है वो ज्वाइन होना है। अगर आप लोग ज्वाइन नहीं होंगे, अगर आप लोगों ने किसी रीज़न की वजह से वाइवा नहीं दिया है, मैं आप लोगों को अभी भी बोल रहा हूँ कि जहाँ पे प्रॉपर कनेक्टिविटी है वहाँ पे आप लोग प्रैक्टिकल के लिए जाओ, ठीक है। ऐसा नहीं चाहिए कि सर कनेक्टिविटी नहीं थी, इंटरनेट नहीं था, ये नहीं था, वो नहीं था, ये सब चीज़ें यहाँ पे कोई मायने नहीं रखती है, वो कंसिडर नहीं की जाएंगी। अगर आप लोगों ने अपलोड नहीं किया है कोई इन्फॉर्मेशन, प्रैक्टिकल अपलोड नहीं किया है, वाइवा नहीं दिया है, तो आप लोगों को प्रैक्टिकल नेक्स्ट सेम या फिर नेक्स्ट जो एग्ज़ाम रहेंगी उसमें आप लोगों को देना पड़ेगा, ठीक है। ये सब चीज़ें कंसिडर नहीं होंगी। अगर आप लोग देते हो प्रॉपर तो वो कंसिडर किया जाएगा, नहीं प्रॉपर सबमिट करते हो within the time, viva within the time नहीं देते हो तो उसके हिसाब से आप लोगों का जो है वो रिज़ल्ट जो है वो अपीयर किया जाएगा, ठीक है। नहीं आएंगे तो आप लोग तो एबसेंट, सीधा सीधा एबसेंट मार्क किया जाएगा, ठीक है। तो वाइवा में भी आपके वाइवा के हिसाब से, आपके परफॉर्मेंस के हिसाब से, आपके प्रैक्टिकल के हिसाब से आप लोगों का जो है वो मार्किंग किया जाएगा। तो ये सब चीज़ें आप लोगों को ध्यान में रखनी है, okay. So best of luck for all the students. Thank you, thank you very much.